आईएमसी प्रमुख मौलाना तौकीर रजा का बड़ा बयान, अगर भाजपा इजराइल को देश मानने से इनकार कर दे, अपने एम्बेसडर को वापस बुला ले तो मैं भाजपा के साथ खड़ा होने को तैयार हूँ। 2024 में भाजपा की मदद करने को तैयार हूँ। हमारे देश की भूमिका भी सही रही है। आम हिंदू तक ये मैसेज सही से नहीं पहुँचा है कि हमारा देश इजराइल के साथ नहीं खड़ा है, बल्कि फिलिस्तीन के साथ खड़ा है। सरकार ने फिलिस्तीन को राहत सामग्री भेजी है। हमारे देश का शुरू से ही ये स्टैंड रहा है कि वो मजलूमों के साथ खड़ी रहती है। हम प्रधानमंत्री मोदी को इसके लिए मुबारकबाद देते हैं। फिलिस्तीन में हुए कत्लेआम के लिए कल मौलाना तौकीर रजा सामूहिक प्रार्थना करेंगे। इसमें बड़ी संख्या में लोग शामिल हो सकते हैं।
आज आप लोगों को इसलिए कष्ट दिया गया है कि हमने जो सामूहिक प्रार्थना सभा रखी थी, उसमें हमारी मंशा ये थी कि इंसानियत में यकीन रखने वाले तमाम लोग उसमें शरीक हों। जैसा कि हमने देखा कि अमेरिका में जो प्रदर्शन हुए, उसमें ईसाइयों और यहूदियों की भी भारी तादाद रही, जो उस जुल्म और ज़्यादती की मुखालफत कर रही थी। दूसरे देशों में तमाम लोगों ने एहतजाज किए हैं और तकरीबन पूरी दुनिया इस जुल्म और ज़्यादती की मजम्मत और मुखालफत कर रही है। हमारे देश से भी मैं प्रधानमंत्री जी को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने फ़िलिस्तीनियों के दर्द को समझा, उनके लिए सामान भेजा, दवाएं भेजी और हमारे देश की हुकूमत ने इज़राइल की मजम्मत भी की, मीटिंग में शरीक होकर उन्होंने फ़िलिस्तीन की हिमायत भी की। और ये हमारे देश का हमेशा का तरीक़ा रहा है कि हमारे देश ने हमेशा मज़लूमों का साथ दिया है, ज़ालिम की मुखालफत की है। मेरी कोशिश ये थी कि Bareilly चूँकि आलमी मरकज़ है, यहाँ से एक पैगाम जाना चाहिए। दुआएं तो रोज़ हो रही हैं, हर नमाज के बाद होती हैं, हर जुमे में होती हैं, लेकिन कहीं हमारे अमाल या हमारा खान पान इस किस्म का है कि हमारी दुआएँ कबूल नहीं हो पा रही हैं। हमारे यहाँ मानना यह है कि हर अच्छे चालीस लोगों में कोई एक ऐसा ज़रूर होता है जिसकी दुआ कबूल हो सकती है। तो इसी वजह से हमने इज्तिमाई दुआ, सामूहिक प्रार्थना रखी थी और उसमें हमारा मकसद ये था कि इसमें वो तमाम हमारे हिंदू भाई जो इस जुल्म के ख़िलाफ़ हैं, मानवता में यकीन रखते हैं और इन चीज़ों का विरोध कर रहे हैं, भर्त्सना कर रहे हैं, वो लोग भी इसमें शामिल हों और अपने जज्बात का इजहार करें। लेकिन ज़िला प्रशासन का मैंने रवैया ये देखा कि उनको हिंदू मुस्लिम तकसीम करके ज़्यादा मज़ा आता है। हिंदू मुसलमान आपस में इकट्ठे होकर ना बैठे, उनकी ये कोशिश रहती है और इससे उन्हें अपना प्रशासन चलाने में और लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में आसानी रहती है। हिंदुओं को मुसलमानों का डर दिखा दिया, मुसलमानों को हिंदुओं का डर दिखा दिया। मेरी कोशिश ये थी कि मेरे इस प्रोग्राम में, जैसा कि आपकी जानकारी में होगा कि कुछ पढ़े लिखे लोगों ने इस किस्म की चीज़ें वायरल की कि हमारा इजराइल से तो कोई लेना देना नहीं है, हम उन्हें जानते भी नहीं, लेकिन चूँकि वो मुल्लों के साथ ज्यादती कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं, मुसलमानों को काट रहे हैं, इसलिए हम उनकी हिमायत कर रहे हैं। ये पढ़े लिखे लोगों की भाषा है। लेकिन ऐसी भाषा बोलने वाले चंद हैं, अक्सरियत उन लोगों की है जो किसी पर भी जुल्म हो, किसी के साथ भी ज्यादती हो, हमारे हिंदू भाई उस जुल्म के खिलाफ हमेशा खड़े हुए हैं और मुझे यकीन है कि हमेशा जुल्म के खिलाफ खड़े होते रहेंगे। तो मैं अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए ये दिखाना चाहता था कि फ़िलिस्तीन में जो जुल्म हो रहा है, उस लड़ाई से हमारा कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो जुल्म हो रहा है, जो ज्यादती हो रही है, जो इंसानियत का कत्ल किया जा रहा है, उसमें हिंदू और मुसलमान तमाम लोगों को तकलीफ है और वो उसकी मजम्मत कर रहे हैं। तो हमारी इस प्रार्थना सभा में अगर हिंदू भाई भी शरीक रहते तो एक अच्छा मैसेज जाता और लोगों को ये लगता कि हिंदुस्तानियों में हिंदुस्तानियत बाकी है। और हिंदुस्तानियत, मैं इस बात को मानता हूं कि जीव हत्या को भी पाप माना गया है, मतलब किसी चींटी को भी तकलीफ पहुंचाने की इजाजत नहीं दी गई है। वो लोग अगर आज कत्ल गारतगरी की बात करते हैं और इस किस्म का माहौल बनाते हैं तो ये हमारे देश के लिए अच्छी बात नहीं है। लेकिन जिला प्रशासन का दबाव ये है कि अगरचे मैं सड़क पे नहीं कर रहा था प्रोग्राम, प्राइवेट जगह है और मेरे प्रोग्राम आप तमाम लोगों ने देखे हैं कि बहुत शांतिपूर्वक होते हैं, शांति से लोग आते हैं और ख़ामोशी के साथ वापस चले जाते हैं। इसके बावजूद प्रशासन को कहीं ये ख़तरा है कि सांप्रदायिकता का एंगल आ जाएगा या क्या आ जाएगा। मेरे प्रोग्राम्स में सांप्रदायिकता का कोई एंगल कभी रहा नहीं है। लोगों ने उसे सांप्रदायिक एंगल देने की कोशिश की है, लेकिन मैं सांप्रदायिक आदमी नहीं हूँ और सांप्रदायिकता की बात नहीं करता। तो अब ज़िला प्रशासन, हमारी भी ज़िम्मेदारी है कि अगर उनको कहीं तशवीश है, कहीं परेशानी है, तो हमें भी सहयोग करना चाहिए। उन्होंने इस्लामिया के बजाय हमें नौमहला में इजाज़त दी है। नौमहला में प्रोग्राम करने, नौमहला मस्जिद में प्रोग्राम करने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। परेशानी और कष्ट सिर्फ इस बात का है कि मस्जिद के नाम पर फिर जो हमारे हिंदू भाई शरीक होना चाहते थे, उनको दिक्कत होगी।